इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे pt 365 को लेकर। आप में से बहुत से एस्पिरेंट के सवाल थे UPSC prelims 2024 को लेकर pt 365 कब तक आ जाएगा। इन सबके अलावा हम इसके ऊपर भी बात करेंगे कि pt 365 ज़्यादा रिलायबल है या फिर मंथली मैगजीन ज़्यादा रिलायबल है, और जो न्यू एस्पिरेंट है जिनको नहीं पता pt 365 क्या होता है उनके बारे में भी हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। सो हेलो एवरीवन, नमस्ते India and wonderful welcome to Civil Aspirant. I hope आप सभी लोग काफ़ी बेहतरीन होंगे। My name is mukesh pukhraj and चलते हैं वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहली बात उन एस्पिरेंट के लिए जिनको नहीं पता pt 365 क्या होता है, तो उनको मैं बता दूं यूपीएससी के लिए आपको Current affairs पढ़ना रहता है और Current affairs के हमारे पास में दो सोर्स होते हैं। डेली बेसिस पे आपको न्यूज़पेपर पढ़ना होता है और उसी न्यूज़पेपर को रिवाइज करने के लिए आपके पास में मंथली मैगजीन होती है जिसको हम Current affairs की मैगजीन बोलते हैं। बहुत से कोचिंग वाले आपको ये मैगजीन प्रोवाइड करते हैं जिसके माध्यम से आप कंप्लीट Current affairs को मंथली बेसिस पे रिवाइज करते हैं। लेकिन बहुत से एस्पिरेंट ऐसे होते हैं जो Current affairs पे ध्यान देते नहीं हैं और जब Prelims पास में आता है तब उन्हें पता चलता है कि बिना Current affairs के UPSC prelims के अंदर बहुत ज़्यादा कठिनाई होगी। इन सब के अलावा मेंस में भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो इसके लिए कोचिंग वाले पूरे साल का Current affairs एक साथ में आपको प्रोवाइड करते हैं मैगजीन के माध्यम से, जिसको हम बोलते हैं pt 365, जिसको कुछ लोग वार्षिकी के नाम से भी जानते हैं, कुछ लोग ईयरली Current affairs के नाम से भी जानते हैं, पर मार्केट में pt 365 करके ये नाम बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। इसके अंदर होता क्या है कि कंप्लीट सब्जेक्ट वाइज वो आपको ईयरली बेसिस पे मैगजीन बना के देते हैं। लाइक पॉलिटी को लेकर पूरे साल में जो भी अपडेट हुई है, 365 दिन में जो भी अपडेट हुई है, उसको पॉलिटी की pt 365 करके मैगजीन बना के दे देंगे। तो इसको बोलते हैं pt 365। अब हम बात करेंगे इसको लगाना ज़्यादा फायदेमंद है या फिर मंथली मैगजीन को लगाना ज़्यादा फायदेमंद है, और ये मैगजीन कब तक आएगी अगर आप Prelims 2024 को टारगेट कर रहे हैं तो। So we were discussing about pt 365 कब तक आएगा और क्या इसे लगाना फायदेमंद है या फिर नहीं है। देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं फायदेमंद है या नहीं है। ये इसके लिए जरूरी है क्योंकि Prelims के अंदर Current affairs से आपको बहुत अच्छे क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं। अगर आपने पिछले साल का पेपर देखा है तो आपको पता होगा बहुत ठीक ठाक क्वेश्चंस आपको Current affairs से देखने को मिले थे। Environment साइंस में हो, चाहे पॉलिटी में हो, चाहे आईआर में हो, बहुत जगह से आपको Current affairs से क्वेश्चंस देखने को भर भर के देखने को मिले थे। तो इसके लिए Current affairs पढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। डायलेमा इसके लिए है कि हम मैगजीन को लगाएं या फिर pt 365 को लगाएं। इससे पहले हम समझते हैं pt 365 में टोटल मैगजीनें कितनी होती है, कितने इसके अंदर पेज होते हैं। मैं आपको मोटा मोटी तौर पे सभी कोचिंग का लगभग यही एवरेज रहता है। मैं आपको बता रहा हूँ जितनी मैगजीन होती है ऑल ऑलमोस्ट ये इतनी मैगजीन रहती है Prelims को लेकर। मैं आपको अप्रोक्स बता रहा हूँ। इसके अंदर आपको पॉलिटी की मैगजीन देखने को मिल जाती है, Environment साइंस की मैगजीन देखने को मिल जाती है, साइंस एंड टेक की मैगजीन देखने को मिल जाती है, आर्ट एंड कल्चर की मैगजीन देखने को मिल जाती है, इकोनॉमी की मैगजीन देखने को मिल जाती है और आईआर की मैगजीन देखने को मिलती है। छह मैगजीन ये होती है। इसके अलावा एक मैगजीन होती है जिसके अंदर आपको कंप्लीट स्कीम्स के बारे में पढ़ना होता है, जो कि आपको सोशल इश्यू करके इनकी एक मैगजीन देखने को मिलती है। और आपको एक मैगजीन कह सकते हैं इकोनॉमी सर्वे को लेकर भी पढ़नी रहती है, जिसके अंदर इकोनॉमी सर्वे और बजट दोनों की समरी भी देखने को मिलती है। तो मोटा मोटी तौर पे हमारे पास में करीब 7 से 8 मैगजीनें होती हैं और लास्ट में जो भी Prelims होने वाला होता है उससे पहले पंद्रह या बीस दिन पहले एक अपडेट की मैगजीन भी आती है, जिसके अंदर कुछ एक और अपडेट जुड़ी है तो उसको लेकर भी मैगजीन रहती है। तो टोटल हम अगर बात करते हैं तो टोटल हमारे पास में करीब करीब नौ से दस मैगजीनें ये होती हैं। और हमें Current affairs कितना पढ़ना है पूरे साल का, साल यानी कि बारह महीने का, बारह महीने यानी बारह बारह मैगजीन है। अगर हम बारह मैगजीन की बात करते हैं तो टोटल हमारे पास में सिंगल मैगजीन में करीब करीब सौ से एक सौ बीस पेज होते हैं। तो हम मोटा मोटी तौर पे मानते हैं कि हमें करीब बारह सौ पेज पढ़ने हैं अगर हम मंथली मैगजीन को पढ़ते हैं तो। और अगर हम पीटी अगर हम pt 365 को पढ़ते हैं तो हमें करीब करीब नौ सौ से हज़ार पेज पढ़ने हैं। फर्क कितना है? सिर्फ और सिर्फ सौ से डेढ़ सौ पेज का। पर इसमें एक इश्यू भी है, उसको आप समझिए। देखिए, अगर आप अभी टेस्ट सीरीज को लगाना शुरू करते हैं, अगर आप दिसंबर मंथ से टेस्ट सीरीज को लगाना शुरू करते हैं तो आपको पता होगा कि प्रत्येक टेस्ट के अंदर एक मंथ का Current affairs पूछा जाता है। मैं आपको समझाता हूँ, शायद आपको उस समय डिटेल में समझ में आएगा। लाइक आपने फर्स्ट पॉलिटी का टेस्ट लगाया, किसी भी कोचिंग का उठा के ले लीजिए, किसी भी कोचिंग का, हर एक में आपको शुरुआत शायद पॉलिटी या हिस्ट्री से देखने को मिलती है। तो प्रत्येक टेस्ट में आपको एक मंथ का Current affairs पूछा जाता है और वो आपको मंथली बेसिस पे दे दे Current affairs को पूछते हैं, ताकि आप ढंग से उसको रिवाइज कर पाएंगे और ढंग से उस टेस्ट को लगा पाएंगे। तो पॉलिटी का फर्स्ट टेस्ट होगा तो उसमें करीब आपको अप्रैल या फिर मार्च का Current affairs पूछा जाता है, मार्च 2023 का Current affairs पूछा जाएगा। फिर आप पॉलिटी सेकंड पे आएंगे टेस्ट में तो वही आपका अप्रैल का आ जाएगा, हिस्ट्री पे जैसे जैसे बढ़ेंगे तो यानी कि करीब करीब पच्चीस से तीस टेस्ट होते हैं, तो उसमें आपके कंप्लीट धीरे धीरे करके मंथली मैगजीन को भी साथ साथ में ही निपटाया जाता है, मंथली मैगजीन को भी साथ साथ में कवर होता है। तो इससे आपको क्या समझ में आया कि जब आप मंथली मैगजीन को लगाएंगे तो आप धीरे धीरे करके टेस्ट सीरीज के अकॉर्डिंग मंथली मैगजीन को भी फिनिश कर पाएंगे और सही से आप टेस्ट में अपने आप को इवेल्युएट कर पाएंगे। यही अगर आप pt 365 लगाएंगे तो लाइक आप प्रत्येक मैगजीन को ज़्यादा नहीं तो पंद्रह से बीस दिन का टाइम तो देंगे एक मैगजीन को लेकर। अगर आप pt 365 पढ़ते हो तो मिनिमम आपको सात से दस दिन तो मिनिमम देना है, ठीक है। तो उस दस दिन के लिए मानो आपने पॉलिटी पढ़ी और उस समय आपने टेस्ट लगाया, उसमें आपको एक मंथ का पूछा गया, आपने सिर्फ पॉलिटी तो पूरी पढ़ ली, बाकी महीने के Current affairs आप सही से नहीं कर पाएंगे। तो कहीं ना कहीं आपको एक वो इशू देखने को मिलता है। इन सबके अलावा pt 365 सिर्फ और सिर्फ Prelims को लेकर होती है, ना कि मेंस को लेकर होती है। तो मेंस को जब अगर आपका Prelims निकल गया तो आपको मेंस को लेकर सेपरेटली फिर से पढ़ना पड़ेगा और उस समय आपको मेंस 365 लगाना पड़ेगा। तो ओवरऑल कहीं ना कहीं आपका बर्डन बढ़ जाएगा। इससे बढ़िया फायदा यही है, अभी टाइम अच्छा है, अब अगर आप अभी से पढ़ना शुरू करते हैं तो मेरी रिकमेंडेशन यही रहेगी कि आप मंथली मैगजीन पे अभी ज़्यादा रिलाई कीजिए। कारण ये रहेगा कि आपके पास में अभी बल्क नहीं है, आपको धीरे धीरे करके चीज़ों को पढ़ना है। अगर आप प्रत्येक मैगजीन को, अगर आप डेली बेसिस पर पंद्रह पेज भी पढ़ते हैं तो आप दस दिन के अंदर अंदर एक एक मैगजीन निपटा सकते हैं। अब यहाँ पे एक बात मैं यहाँ पे एक और ऐड करना चाहूँगा कि अगर आप इस वीडियो को बाद में देख रहे हैं, लाइक अभी मैं इस वीडियो को दिसंबर के बाईस दिसंबर को भी शूट कर रहा हूँ, अगर आप इस वीडियो को फरवरी के आसपास में देख रहे हैं तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा कि आपको जो मैगजीन पढ़नी है वो आपको pt 365 ही पढ़नी है, क्योंकि उस समय आपके पास में ज़्यादा टाइम होगा नहीं। ये उन एस्पिरेंट के लिए सलाह है जो अभी से पढ़ रहे हैं, जिनके पास में अभी अच्छा खासा टाइम है, तो आप मंथली मैगजीन पे ज़्यादा टाइम देंगे। बाकी जो सवाल था कि मैगजीन कब तक आएगी वो मैंने आपको पहले ही बता दिया था, फिर से बता देता हूँ। ये आपको मैगजीन करीब दिस जनवरी के एंड में या फिर फरवरी के फर्स्ट वीक में देखने को मिल जाएगी। वैसे यूजली बजट के बाद में ये मैगजीन देखने को मिलती है, लेकिन इस बार का बजट का कोई इतना बड़ा इश्यू होगा नहीं, क्योंकि इस बार इंटरिम बजट होगा तो बजट के लेकर भी ज़्यादा अपडेट इस बार रहेगी नहीं। तो कहीं ना कहीं एक अच्छी बात है, क्योंकि इकोनॉमी में कहीं ना कहीं एक बड़ा सा पोर्शन बन जाता है बजट को लेकर, वो इस बार कम रहेगा। खैर इसके ऊपर अपन किसी एक अलग वीडियो में और बात करेंगे। सो मोटा मोटी तौर पर ये कंप्लीट कंपेरिजन था। और वैसे मैंने बहुत से टॉपर्स के आपको वीडियो बना के दिए है चैनल पे, अगर आप टॉपर्स के रिकमेंडेशन भी सुनते हैं तो उनका भी यही कहना है कि उन्होंने मंथली मैगजीन को ज़्यादा पढ़ा है और बहुत कम रेयर चांस में कोई टॉपर होते हैं जो आपको pt 365 के बारे में ज़्यादा रिकमेंडेशन देते हैं। तो आप कोशिश कीजिए कि अगर आपके पास में टाइम है तो आप pt 365 को ढंग से न माफ़ी चाहूँगा, आप अगर आपके पास में टाइम है तो आप मंथली मैगजीन को ढंग से पढ़कर चीज़ों को कवर कीजिए। pt 365 एक लास्ट ऑप्शन होता है अगर आपने नहीं पढ़ा है तो। तो मोटा मोटे तौर पे कंपैरिजन था। बाकी मैंने आपको बता दिया कि आपको मेंस पे भी हेल्प करेगी मंथली मैगजीन। सो आप इन चीज़ों को एक बार ढंग से सुनिएगा, समझिएगा, और अगर आपको लगता है कि जो चीज़ आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल है उसको आप यूज़ करेंगे। बाकी बात रहती है कि इसको आप बाय कैसे करेंगे, आप डिस्क्रिप्शन को विजिट कीजिएगा तो वहाँ पे आपको बुक शॉप वाले के नंबर देखने को मिल जाएगा। तो आप बुक शॉप वाले को कॉल करके आप डायरेक्ट इनको घर पे भी मंगवा सकते हैं। जब भी मैगजीन आएगी तब आप उनको कॉल करके मंगा सकते हैं। तो ये सारी जानकारी भी आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। और ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो के लिए आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, साथ साथ में पढ़ते भी रहिए। किसी और दिन, किसी और रोज़, किसी और टॉपिक के साथ में हम फिर मुलाकात करते हैं। तब तक के लिए नमस्कारम, जय हिंद।